यह है Helix Smartwatch. ये फुल टच स्क्रीन डिस्प्ले के साथ में आता है, कलर डिस्प्ले। इसमें built in heart rate sensor दिया हुआ है। ये आपके S P O two blood saturation levels को भी मॉनिटर कर सकता है। मल्टीपल वॉच फेसेस के साथ में आता है। ये पिंक, ब्लू और ब्लैक कलर वेरिएंट्स में अवेलेबल है और इसका प्राइसिंग है three thousand nine hundred and ninety five rupees. Battery life आपको तकरीबन अप टू फाइव डेज़ का मिल सकता है, आपके यूसेज पैटर्न पर डिपेंड करता है। इस वीडियो में मैं आपको इस smartwatch की unboxing करके बताने वाला हूँ, इस smartwatch के फीचर्स और परफॉर्मेंस के बारे में बताने वाला हूँ, देखते रहिए। तो ये देखिए, ये है Helix Smartwatch की बॉक्स पैकिंग। कॉम्पैक्ट सी बॉक्स पैकिंग है और जो की स्पेसिफिकेशंस है वो यहाँ पर दिया हुआ है। एक्टिविटी ट्रैकिंग, आपके फिजिकल एक्टिविटीज़ को ये ट्रैक कर सकता है। बिल्ट इन अलार्म दिया हुआ है, स्लीप ट्रैकिंग कर सकता है, लॉन्ग बैटरी लाइफ के साथ में आता है। ऑक्सीमीटर मतलब कि S P O two supported है, उसे ट्रैक कर सकता है और मल्टीपल वॉच फेसेस के साथ में आता है। इसके अलावा notifications, find my watch, colour touch screen display, optical heart rate sensor इसमें बिल्ट इन दिया हुआ है, म्यूज़िक आप कंट्रोल कर सकते हैं और ये वाटर रेजिस्टेंट है। तो चलिए, ये जो smartwatch है इसका जो बॉक्स पैक है इसकी मैं आपको unboxing करके बता देता हूँ। ये देखिए, इस प्रकार से ये जो प्रोडक्ट है इसे पैक किया हुआ है। यहाँ पर जो प्राइस टैग है वो मेंशन किया हुआ है three thousand nine hundred and ninety five rupees. और ये जो smartwatch है ये देखिए इस प्रकार का दिखता है। इसके ऊपर फिल्म लगा हुआ है। सबसे पहले तो ये जो फिल्म है इसे मैं निकाल देता हूँ। ये लीजिए, ये फिल्म को मैंने निकाल दिया है। देख सकते हैं कि नीचे हार्ट रेट सेंसर है और चार्जिंग पॉइंट्स भी दिया हुआ है। इस smartwatch की जो बिल्ड और फिनिशिंग है काफ़ी अच्छी है और यहाँ पर एक बटन भी दिया हुआ है और ये जो फिल्म है स्क्रीन के ऊपर इसे भी मैं निकाल देता हूँ। देख सकते हैं कि यहाँ पर helix लिखा हुआ है। तो ओवरऑल प्राइसिंग के हिसाब से जो क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया है। देखते हैं कि इसके अलावा बॉक्स में हमें क्या-क्या मिलता है। ये देखिए, बॉक्स में ये यूज़र मैनुअल दिया हुआ है जिसमें आपको इस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी मिल जाएगी। और जो आखिरी चीज़ रह गई है बॉक्स के अंदर वो है ये चार्जिंग डॉक। ये मैग्नेटिक चार्जिंग डॉक है। अब इस प्रकार का जो डॉक है आपने दूसरे स्मार्ट वॉचेस के साथ में देखा होगा। तो ये जो smartwatch है इसके पीछे ये जो चार्जिंग पॉइंट्स है और ये जो मैग्नेटिक डॉक है इसे आपको मैच करना है। और ये देखिए, ये इस प्रकार से चिपक जाएगा और इस प्रकार से आप इस smartwatch में जो बिल्ट इन बैटरी है उसे आप चार्ज कर पाएंगे। तो ये देखिए, ये है Helix Smartwatch. पीछे देख सकते हैं कि मैट टाइप फिनिशिंग दिया हुआ है यहाँ पर और ये जो भाग है यहाँ पर थोड़ा सा ग्लॉसी फिनिशिंग दिया हुआ है। स्ट्रैप की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, स्किन फ्रेंडली मटेरियल से बना हुआ है और यहाँ पर देख सकते हैं कि स्प्रिंग मैकेनिज्म दिया हुआ है। आप आसानी से स्ट्रैप को अगर आपको रिप्लेस करना है तो कर सकते हैं। बकल सिस्टम के साथ में आता है जैसे वॉचेज़ में होता है, तो आसानी से आप इसे पहन सकते हैं। इसका जो डिज़ाइन है खास करके जैसे Apple smart watch होते हैं उस प्रकार का दिया हुआ है और जो डिस्प्ले है थोड़ा सा कर्व्ड है साइड में। और ये जो बटन है इसे प्रेस करते ही देखिए स्क्रीन एक्टिवेट हो जाता है और आप जो मेनू ऑप्शंस है उसमें इस प्रकार से नेविगेशन कर पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले मैं इसका सेटअप करता हूँ, इसे मेरे स्मार्टफोन के साथ में पेयर करता हूँ। पहला स्टेप ये है कि आपको helix timex करके जो एप्लीकेशन है उसे आपके स्मार्टफोन पर इंस्टॉल करना है और आपको अकाउंट क्रिएट करना है अगर आप पहली बार इसका उपयोग कर रहे हैं तो। उसके बाद में आप डिवाइसेस में जा सकते हैं और यहाँ पर पेयर का ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पर पेयर करके इसके बाद ये जो एच एक्स डब्ल्यू ज़ीरो वन है इसे आपको टैप करना है और ये लीजिए जो डिवाइस है ये पेयर हो चुका है। टाइम फॉर्मेट अगर आप चाहें तो यहाँ से चेंज कर सकते हैं, 24 आवर्स या 12 आवर्स फॉर्मेट ऑप्शन दिया हुआ है। वॉच फेसेस का भी यहाँ पर ऑप्शंस है, ये देखिए बहुत सारे वॉच फेसेस हैं और अच्छी बात यह है कि आप इन वॉच फेसेस को डाउनलोड कर पाएंगे और अपडेट भी कर पाएंगे। अलार्म अलर्ट है, कैमरा है, तो ये जो smartwatch है इसका उपयोग करके आप ये देखिए यहाँ पर smartwatch में आपको जो कैमरे का ऑप्शन है ये देखिए यहाँ पर जाना है, टैप करना है और इससे आप रिमोटली आपका जो स्मार्टफोन है उसका जो कैमरा है उसे क्लिक कर पाएंगे। मतलब कि ये जो smartwatch है एज अ रिमोट शटर की तरह आप उपयोग कर सकते हैं, रिमोट कंट्रोल कर सकते हैं आपके स्मार्टफोन के कैमरा को। नोटिफिकेशन अलर्ट्स में अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर S M S alerts, WhatsApp alert, Facebook, Instagram और जो कॉल है, अगर आप चाहें तो इन सारे नोटिफिकेशंस को एनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। और जो नोटिफिकेशंस आपको वॉच पर मिलते हैं ज़्यादा करके उन्हें आप पढ़ सकते हैं। डू नॉट डिस्टर्ब का भी ऑप्शन दिया हुआ है और अनपेयर ऑप्शन दिया हुआ है। अभी जो smartwatch है ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के साथ में नहीं आता है। अगर आपने इस वॉच को पहना हुआ है और अपने रिस्ट को ट्विस्ट करते हैं तो ये देखिए इस प्रकार से जो स्क्रीन है थोड़ी देर के लिए ऑन हो जाता है। इस प्रकार से आपको टाइम दिख जाता है। आपको ये जो बटन है इसे प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे यहाँ पर आपको स्टेप काउंट के बारे में जानकारी मिल जाएगी और ये है स्लीप, ये है हार्ट रेट, ये है ब्लड प्रेशर। जी हाँ, ये आपके ब्लड प्रेशर को मॉनिटर कर सकता है, S P O two, oxygen levels, और ये है स्पोर्ट्स मोड और ये है मैसेजेस जहाँ पर आप जो नोटिफिकेशंस है उसे पढ़ पाएंगे। और ऑफकोर्स ये जो कैमरा है इसके बारे में मैंने आपको बता दिया। म्यूज़िक, जो स्मार्टफोन का म्यूज़िक प्लेयर है उसे आप यहाँ से कंट्रोल कर पाएंगे और सेटिंग्स का ऑप्शन यहाँ से भी आप कुछ हद तक जो सेटिंग्स है उसे कर पाएंगे smartwatch के लिए। यहाँ पर इनकेस अगर आपको वॉच फेस को चेंज करना है, टैप करके होल्ड कीजिए और इस प्रकार से आप वॉच फेस को चेंज कर पाएंगे। ये वाला काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है। ये लीजिए, वॉच को मैंने पहन लिया है और मेरा जो हार्ट रेट है उसे चेक करते हैं। ये देखिए इसने मेरे हार्ट रेट को डिटेक्ट किया है, काफ़ी एक्यूरेट है। और ये देखिए ये है बीपी। वैसे जितने भी स्मार्ट वॉचेस होते हैं वो आपको इतना एक्यूरेट बीपी रीडिंग नहीं देने वाले हैं, तो इन पर आप ज़्यादा रिलाई नहीं कर सकते हैं। और ये है ब्लड ऑक्सीजन लेवल, जो कि आज की तारीख में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस एप्लीकेशन का जो इंटरफेस है ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा, बहुत ही ईजी टू यूज़ टाइप का है। और वॉच का जो इंटरफेस है इस प्रकार का है। ये देखिए बहुत सारे वॉच फेसेस हैं और ये जो वॉच फेसेस हैं इन्हें आप smartwatch पर डाउनलोड कर पाएंगे। लगता है कुछ इशू है, डाउनलोड के लिए बहुत ही ज़्यादा समय लग रहा है। काफ़ी समय से मैं ये चीज़ इन प्रोग्रेस देख रहा हूँ। कुछ बग है, हो सकता है कि सॉफ्टवेयर अपडेट के बाद ये जो चीज़ है फिक्स हो जाए, लेकिन फ़िलहाल मैं इस सॉफ्टवेयर का उपयोग करके जो वॉच फेसेस है उसे smartwatch पर डाउनलोड नहीं कर पा रहा हूँ। ये जो प्रोग्रेस बार है ये काफ़ी देर से इसी प्रकार से चल रहा है। तो ये है helix smart watch, ये वन ईयर की warranty के साथ में आता है Timex Group की तरफ से। इसका प्राइसिंग है three thousand nine hundred and ninety five rupees. जहाँ से आप इसे ख़रीद सकते हैं उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ये smartwatch आपको कैसे लगा कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। देखते रहिए।